साथियों, आज आदे के बाद हमारी पहली यसी सरकार है जिसने महिलाओं के लिए इतने काम किये हैं और सहर की महिला सिरब नहीं, गाओं की महिला के लिए भी हम दिल रात उसके चिंता करते रहें जीवन के हर पड़ाओं में महिलाओं की आवशक्ता को देखते हुए हमारी सरकार ने अनेक योजनाय लागू की है मेरी गरीब से गरीब दलीत, बंचीत, आदिवासी पिछले समाज की बहनों को गैस का कनेक्शन धूँदूए से मुक्ती गैस का चूला पहुचाया है गरीब माता और बैनों को इजज़गर मिले, इस सोच के लिए अंधेरे का इंतजार करने के कश्ट और अप्रान से मुक्ती मिली है सौचाले बनाए है ये हमारी ही सरकार है जिसने बलातकार रैप जैसे जरन्य अप्रात के लिए फासी तक की सजा का प्रावधान किया है महिला हीतों और महिला सुरक्षा के प्रती हम पूरी तरह संबेद अंसिल है लेकिन महिला सुरक्षा को लेकर कॉंग्रेस की इस तरह का काम कर रही है वो देश आज फिर देख रहा है साथियों बीते तीन दिन से राजस्तान के अलवर की एक खबर दीरे दीरे बहार आना लगी है वहाँ एक दलीत बेटी के साथ दो हफ्ते पहले कुछ दरिंदों ने सामुहिक बलासकार किया लेकिन उन दरिंदों को राजस्तान की कॉंग्रेस की सरकार ने उन्हें पकड़ने के बजाए वहाँ की पुलीस वहाँ की कॉंग्रेस सरकार इस केस को ही छिपाने में दबाने में जुट गई साथियों राजस्तान में भी चुनाव थे इसलिए वहाँ की कॉंग्रेस सरकार ये नहीं चाहती थी कि चुनाव के पहले ये खबर बार आए ये खबर को दबाना चाहते थे गुनेगारों को बचाना चाहते थे बोट बेंक पर तोड़ना चाहते थे भाईयों बहनों आप मुझे बताईए जिस बेटी पर सामुहिक बलासकार हुआ उस बेटिया को नाए दिलाने के बजाए चुनाव बचाने का काम ये कॉंग्रेस की सरकार करती रही भाईयों बहनों यही यही कॉंग्रेस के न्याए की सक्चाई है कॉंग्रेस को डर था कि दलीत बेटी से बलासकार की बात खुलने से उसके वोट पर असर पड़ेगा इसलिए उसने इस पीडित की बात को ही अनसुना कर दिया जो चुनाव के समय बलासकार जैसी जदन्य वारदा को भी छिपाने की कोशित करें और इनके ज्राग दरवारी भी इतने भैंकर कान को दबाते रहे और ये मौमबत्यां लेकर के निकल पड़ने वाले लोग उमनी की इन मौमबत्यों से दुआ निकल रहा है बेहिमानी का दुआ निकल रहा है ये जो बारी बारी से एवर्ण वापसी की गैंग थी जरा उस एवर्ण वापसी को पूछना चाहता हूँ क्या अलवर की बेटी पे बलातकार होना आपकी वो एवर्ण वापसी गैंग क्यों सो गई है क्यों चुप बैठी है